अभिमन्यू को छे लोगों ने मारा था, उनके नाम द्रोनचारिय, करना, खृपचारिय, खृतवर्मा, अश्वतामा और शकुनी सर आज भी चक्रिवू के बीच में छे लोग हैं सर चक्रिवू के बिल्कुल सेंटर में, चक्रिवू में हजारों लोग होते हैं सर मगर उसके बिल्कुल सेंटर में छे लोग कंट्रोल करते हैं, तो जैसे उस टाइम छे लोग कंट्रोल करते थे, वैसे आज भी छे लोग कंट्रोल कर रहे हैं चक्रिवू को नरेंद्र मोदी जी, अमिद्शा जी एक मिट एक एक मिट आप निए आप के कई माने सदेशों नहीं यहां पर मुझे लिख लिक कर दिया है कि जो माने सदेश सदेश का सदेश्य नहीं है उसका नाम निले आपने लिक के दिया अगाने सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब आप चाहते हैं तो में एक मिट मैं प्रती पक्ष के नेता से यह तो अपक्षा करूवा सही कि कि वह सदन की नियम प्रयादा मर्यादा को बने अपक्षा करता हूं आप चाहें नहीं करें पर में अपक्षा करता हूं ने सर मैं अगर आप चाहते हैं सर मैं फिर मानने सदेशा अगर आप चाहते हैं प्लीज मैं नी चाहता सदन के नियम प्रक्रियाओं से सदन चलता है अग ताव् सुझेख अंचूचिया सबॉच्तृ आप शंचूचिया सबॉच्छिया दिए त॥च्छूचिया यहाँ पिलेच, यहाँ भी कशूचिया एड भान स्पीक शार ही लिएद प्रेक सक शार वातार है अधिर कहा है। first is the idea of monopoly capital that two people should be allowed to own the entire Indian wealth so one element of the chakra view is coming from the concentration of financial power the second element sorry budget co for मैं एक सेक्ष También साथ। ऑप दो, सबस्क्राइब करना हूं का कार ओवना हूं। लोगाह घाया हुए। one element is financial power, the second element is the institutions, the agencies, CBI, E.D., income tax department of this nation . The 3rd is the political executive. these three together are at the heart of the Chakra VMware and they have devastated this country because my expectation was that this budget would weaken the power of this Chakra VMware that this budget would help the farmers of this country would help the youth of this country would help the labourers the small businesses of this country But what I have seen is that this budget, the sole aim of this budget, इसकी जो नियत है, it is to strengthen this framework. The framework of big business, monopoly business, the framework of a political monopoly that destroys the democratic structure, and finally, the framework of what one can call the deep state or the agencies. And the result of this has been, the first, पहला काम इस चक्रुवी ने क्या, क्या किया, जो हिंदुस्तान को रोजगार देते हैं, small and medium businesses हैं, जो करोणों युवाओं को रोजगार देते थे, उन पर इस चक्रुवी ने आकरमन किया. कैसे किया, नोट बंधी, GST, और टैक्स टेरोरिज्म, आप लोग अतमकवाद की बात करते हो, पूरे देश में, पूरे देश में अगर कोई भी व्यक्ति छोटा बिजनस चलाता है, तो रात को उसको फोन कॉल आता है, इंकम टैक्स डिपार्टमन से, GST से, और टैक्स टेर को रोकने के लिए बजट में आपने कुछ नहीं किया है, तो टैक्स टेरिज्म के कारण, और ये जो आपकी नीतियां है, जो आपने कोवेट के समय बड़े बिजनसेस की मदद की, और जो स्मॉल और मीडियम बिजनसेस थे, उनको खतम किया, उसके कारण आज हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार नहीं मिल सकता है, बिलकुल एक युवा को रोजगार नहीं मिल सकता है, अब फइनांस मिनिस्टर बैठी है, अब युवाँ के लिए आपने क्या किया, बजट में आपने इंटर्शिप प्रोग्राम की बात करी, और ये शायद एक मजाख है, क्योंकि आपने कहा कि इंटर्शिप प्रोग्राम सिरफ हिंदुस्तान की 500 सबसे बड़ी कंपनियों में होगा और 99% जो हमारे युवा हैं उनको इस इंटर्शिप प्रोग्राम से कुछ लेना देना ने, कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो आपने पहले टांग तोड़ दी और उसके उपर आप बैंडेट लगाने की कोशिश कर रहे हैं में मुद्धा आज युवाओं का एक्जाम पेपर लिक हैं जहां भी हम जाते हैं आपने बेरोजगारी बेरोजगारी का चक्रविव बना दिया इनके लिए और जहां भी हम जाते हों कहते हैं यह बेरोजगारी है, मगर पेपर लिक भी होता है. तो आपने एक साइट पेपर लिक चकर भी उ, दूसरी साइट बेरोजगारी चकर भी。 पेपर लिक मैं आपको बताता हूं, दस साल में सतर बार हुआ हैजर आप जानना चाहते Midकार को आप च्चेटी के बारे में बताएए सर आप निर दोपया आपकर लिए सर तो पेपर लीग के बारे में कि का इन फाइनेंज मिनिस्टर ने बजट में एक शब्द ही का है युवाओ के लिए पेपर लीग सबसे जरूरी मुद्धा है, उन्होंने एक शब नहीं का है, पेपर लीग के बारे में, एक बार उन्होंने पेपर लीग नहीं का हो, और उल्टा, उल्टा जो एजुकेशन बजट में पैसा देना चाहिए था, वो आपने 20 साल में सबसे कम प सर दूसरी तरफ दूसरी तरफ आपने दर्जे आपकी निमांगते हैं अधर रनिंग कमेंटरी करने साथ दूसरी तरफ पहली बार सेना के जवानों को आपने अगनीवीर के चक्रव्यू में फसाया इस बजट में अगनीवीरों के पेंशन के लिए एक रुपिया नहीं है आप अपने आपको देशबग कहते हो मगर जब अगनीवीरों की मदद करने की बात आती है जवानों को पैसा देने की बात आती है तो बजट में आपको एक रुपिया नहीं दिखाई देता उनकी पेंशन के लिए एक रुपिया आपने नहीं दिया तो उनको आपने उनको आपने अगनिवीर के चक्रवियू में फसाया उसके बाद सर जो अंदाता है वो चक्रवियू से निकलने के लिए आपके चक्रवियू से निकलने के लिए जो आपने बनाया तीन काले कानून जबीन अधिकरन बिल को आपने कमजोर किया उनको आप सही दाम नहीं देते हो इस चक्रवियू से निकलने के लिए उन्होंने आपसे सिरफ एक चीज मांगी है दो चीजे नहीं मांगी है, सिरफ एक चीज मांगी है उन्होंने कहा है कि हमें legal guaranteed MSP देगा आपने उनको border पर बंद कर दिया, रोक दिया, आज तक road बंद है आप उन्हें से बात करने को त्यार नहीं है, वो यहां आए मुझसे मिलने आए, आप उनको अंदर नहीं आने देरें मानने सदर्शे, आप सदन में असत्य नहीं कहें आप वह एक मिट चलिए आप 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 इन आपको बताता हूं जो मुझे एक सिक्षाह बताता हूं फिकर शर फार्मर्स का डेलेगेश्ट में सर्मापको फाक्ट बताता हूं पर आपके माने सुदश हो के दे हैं यो सदन पारोग में लगा में नलने इन इनको बोले मोले बता हों वे डिचर सर वन के का सर मैं आपको बताता हूं जो जो युणु जो मुझे मालूम स्ट कर समया को ब्ता हो I mean it Despite सरण हुआ क्या वहां मुझसे मिलने एक फार्मर का ड्लेगेशिन आया मुझे बताया गया कि फार्मर के डेलेगेशिन पूนนहीं आने देंगे मैं उनसे मिलने जब गया कब उनको अंदर आने गिरिया गया था सर यह फैक्ट है सर अब पता नहीं कोई मिसकम्यूनिकेशन हुआ वो अलग बात है बट फैक्ट यह है कि जब मैं मीडिया के साथ वहां गया तब गरवाजे के पार्लमेंट के संसत के उनके लिए खुले उससे पहले वह बंज ठीक और यहां उनसे भी पूठ लीजे सब्सक्राइब एक मिट प्लीट एक मिट प्लीट आपने विश्य उठा इसलिए बोल रहा हूं ऐसे तो सदन की वैस्ताओं पर सवाल ने उठाना चीए किसको आने दे एक मिट प्लीट बेटी है किसको आने दें किसको इलाओ नी करने दें यह स्पीकर का ड्यूडिक्शन होता है नंबर एक जब यह सूचना आई आप मिले उनसे अंदर मिले लेकिन उसमें एक सदन की मर्यादा का उलंगन हुआ कि कभी सदन में मानिस सदश्य के अलावा दूसरा कोई वेक्ती बाइट नहीं दे सकता और हाँ और आपकी मुजद्गी मुनों बाइट दी यह क्लेर करना चाहता हूँ सर्य टेक्निक अली टी है और यह मुझे बालूम नहीं तो अट्वर प्लेश नौ अगरे अधर ना अधर प्लेश अधर नौ अधर निया नहीं जा जा आप मत बोलिये आपके नेता बोल रहे हैं तो स्पीकर सर यहां पो बेटे-बेटे इस को हम सिकने का निए मानिस मानिये प्रक्राइब निता आपके बेटे-बेटे सदश कोमेंटरी कर रहा है फिर वो के दिए लोग कोमेंटरी कर रहा है हमारा एक्सपेक्टेशन था कि जो अंदाता है जो सरकार से सिर्फ एक चीज मांग रहा है लीगल गैरेंटीड मेंस्पी हमें लगता था कि यह कोई बड़ा क काम नहीं है हमें लगता था कि अगर सरकार बजट में इसका प्रोविजन कर देती अगर बजट में इसका प्रोविजन कर देती तो जो हमारे किसान है जो चक्रवियू में आपके चक्रवियू में फसे हैं वो निकल पाते हैं यह हमारी थिंकिंग थी मगर मगर आपने नहीं किया तो मैं यहाँ इंडिया गडबंधन के तरफ से गैरंटी देता हूँ कि हम ये काम करके दिखा दिए जो आपने अपने बजट में नहीं किया वो मैं हिंदुस्तान के सब किसानों से कहना चाहता हूँ गैरंटीड लीगल MSP हम इस सदन में पास करके आपको देंगे आप प्रधान मंतरी को अच्छी बात बोलो है अगर नेता के पच बोल रहे हैं आप बेठे बेठे चिपनी आप मत आप करो तो वह भी करेंगे आप आप मत करो मैं सब शालेंगर प्लीज थीर चिपनी कर रहे हैं आप अब प्लीज माने कि धूसर मिडल क्लास जो है वो शायद इस बजट से पहले प्रधान मंतरी को सपोर्ट करता था जब प्रधान मंतरी ने को विड के समय उनसे थाली बजवाई थी तो उननों दबाबकर थाली बजाए थाली बजा थाली बढ़ जाए हमें अजीब लगा मगर प्रदमंत्री ने middle class को order दिया तो middle class ने थाली बजाए उसके बाद प्रदमंत्री ने उसी middle class से कहा mobile phone की light जलाओ और mobile phone की light जली middle class ने पूरे हंदुस्तान में middle class ने mobile phone की light जला दी अब इस budget में आपने उसी middle class के एक चुरा पीठ में मारा, दूसरा चुरा चाती में एक इधर मारा और एक इधर मारा indexation जो आपने cancel की, वो पीठ में चुरा था, और जो capital gains tax आपने बढ़ाया, वो चाती में चुरा आपने long term capital gains tax को 10% से 12.5% किया, यहाँ चाती मारी, यहाँ चुरी मारी, और short term को 15 से 20% चुरी मारी, दुख की बात है, मगर इसमें एक इंडिया गरबंदन के लिए एक hidden benefit है, middle class, अब आपको छोड़ने जा रही है, और इस साइड आ रही है तो मेरा कहना है, जहाँ भी आपको मौका मिलता है, आप चक्रव्यू बना देते हो, एक chance मिलता है, आप चक्रव्यू बना देते हो, हम चक्रव्यू तोड़ने का काम करते हैं, हमारे budget में, किसान का कर्जा माफ हुआ, चक्रव्यू तोड़ा, मन्रेगा हुआ, चक्रव्यू लोग सपना ना देख पाएं शिरफ क्या से सर मैं सर कैसे बोलू सर माने सदταश्य एक एक प्रविट सर एक मिट एक मेर्वनिट कि माने सदाश्य चरम आपके एक मिट आपके उपनेता मुझे लिखित में पत्ते देखे गए कि कोई भी माने सदश जो इस सदन का सदश नी उसके बारे में टिपनिन ना करें लिखित में देखे गए इसलिए आपको सबीकर सब्सक्नलषे था की पीखिए जाएगे सबॉस्ट अब सवाल सावा सबस्क्षा से लिखिश्ट करेदें तो अब नाम ने लिए सकता तो कुछ तो कर दो को बता दे को लिखे चिटी के गए मुझे अर्याना के पूर्द मुख्यमत्री के संजाद पर खंबा अपने चिटी बेजी एक पूर्द मुख्यमत्री को अब दो हुद्योपुती से चोड़ना चाहते है अपी अपको बोलने जह रहे है यह आपको बोलने जह रहे हैं आप से मेरी यह अपिक्षा है आप से आप सदन के नेता सदन के आप परतिपश के नेता हैं यह सदन की अपिक्षा रहती है कि हम सदन का डेकोराम डिसीपिंट और उसको बढ़ा के रखें इसलिए आप जो विशे रखें वो नियम प्रक्रिया में रखें में कैसे कहूं इन लोगों के इनका इंडिकेशन कैसे दू में आप मुझे बता दीजिए से कोई दूसरा तरीका हो सथ नाम नहीं लेने हो तो कोई और तरीका देजिए सब आप घ्यान मदबाटों उनको ग्यानी है माने प्रतिपश के नेता, मैं आप से फिर अपिक्षा कर रहा हूँ, कि आप कम से कम नियम परक्रियाओं की पालना करें, सदन में आप प्रतिपश के नेता हैं, ये अपिक्षा कर रहा हूँ, में आप से अपिक्षा करें, आप किसने का उपिक्षा करें, ना इक नेट प्लीच, बैठिये, एक प्लीच बैठिये, एक स्पिकर सर ये जो लोग ये दो जो दो लोग है सर ये हिंदुस्तान के इंफरस्ट्रॉक्चर को बिजनस को कंट्रोल करते हैं इनके पास एरपॉर्ट है टेलेकॉम का सिस्टम है अब पॉर्ट है अब रेलवेज में जा रहे हैं सर इनके पास हिंदुस्तान का पूरा धन का पनापुली है सर इनके पास हिंदुस्तान के धन की मनोपली है तो सर में समझ नहीं पा रहा हूं इनके बारे में मैं इंडिकेट कैसे करूं इनके बारे में बोलना दो पड़ेगा से अगर आप हमें कहो कि इन दोनों के बारे में आप बोलनी नहीं सकते तो वो तो अमरे एक्सेप्टिबली नहीं से हमें भोलना है अब आपको आपको आप चाहते हूं कि नाम ना ले तो कोई और सिस्टम देदीजी । अब We JULIE-DQ प्लेट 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 खुर था किरें हैं और हम लेग बदेशना इंड करते करते हैं ऑपॉर्लेमें पॉर्णे को चैनिज करते हैं आपको नियम आम लाहिए इस सदन का सदसोने कनाते हैं नियम जानना जरूरी है नेताः परतिपक्स को उसलंते सो डुम्त कले में बारे में पचान क्या आइंट कुद भाद है हम लोग सबाष भीस लुग सबॉपासभीकर को चैनेंज़ करके आज सदन के लेटाः परतिपक्स ने इस करिभरीमा को किदाया है मचार्ण नहीं करें, तभार राइस करें, आप पतान, तरण उयAyई तभाइस करें, तो 국त राइस करें, आस एस एड लाइस करेंग ले लॉग ultimate में जड लेन Lessig aik लाइस, सब्सक्राइब कर रहे हैं वह बेटकर टिप्रेज कर रहें कोई सब्सक्राइब यह आपको डिश्ट सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब प्रवाद गांदी जी आपको नीबोने प्रवाद समझता हूँ एक प्रवाद मैं समझता हूँ मंतरी जी को रक्षा करनी है मैं समझता हूँ मुझता मैं स्चेली आपके संभाद में वो स्था लें हुआ है सर्वन इस पर से ओंट राया से सर्वन हे है सर्वबर्द से ओंजता हूँ कि यलीड आपके सदर्शाइज बेटे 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 बोर टिपनी कर रहा हुआ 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 है बेटे बेटेज़ criminal से उसमें कहने के लिए नहीं किया यह नियम होता है अगर सर अगर समय हम मांगते हैं तो येल करना एक परंपरा है नहीं नहीं आप यूद्ट परंपरा है मैंने विवस्ता तहर तेहर तो नहीं अब लेख सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया तभी मुझे लगा कि मुझे कहना चाहिए कि आप प्रदान मंत्री जी को पूरा बाशन तक आपने दिश्टाब किया बोले नहीं दिया आज हम आपको यल्ड मंग रहा है दस तेकर्ड टाइम आप बोल रहा है हम यह नहीं करेंगे यह कौन सा परंपरा है मैं जबसक्रिक नहीं बोल रहा हूं मैं तो नियम को तेप बोल रहा हूं और वन स्पीकर का परमिशन देर ऐदे लगины होता है एक दुस्तरा का इजट देना होता है, इतना तो कुर्टसी होना होता है, राहूल जी. Sir, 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 I will respond to that, sir. Sir, if, if when we raise our hand and ask for the Prime Minister and the Ministers to yield, they yield, we will yield every time. The moment you yield, I guarantee you we will yield. In fact, I am ready. I am ready, speaker, sir. I am ready.